वाहे गुरुजी का खाल्चा वाहे गुरुजी की फता मन्चस्त सभी महानुभाव इस कारकम्य उपस्तित सभी देवियों और सज्जनों और वर्चुली दुनिया भर से जुड़े हुए सभी महानुभाव गुरुतेक बहदूर साब के चार सोवे प्रकाश प्रवको समर्पित इस भव्य आयोजन में मैं आप सभी का रदय से स्वागत करता हूँ अभी शबत किर्दन सुनकर जो शांती मिली वो शब्दों में अभिव्यक्त करना मुश्किल है आज मुझे गुरु को समर्पित स्मारक डाक्टिकीट और सिक्के के विमोचन का भी सोभागी मिला है मैं इसे हमारे गुरुओं की विशेश कुरुपा मानता हूँ इसके पहले दोहजार उन्नीस में हमें गुरु नानक देव जी का पांसो पचासवा प्रकाश पर्व और दोहजार सत्रा में गुरु गोविन सींजी का तिनसो पचासवा प्रकाश पर्व मनाने का भी सवभागी मिला था मुझे खुशी है कि आज हमारा देश पूरी निश्चा के साथ हमारे गुरुओं के आदर्शों पर आगे बढ़ रहा है मैं इस पुन्य अवसर पर सभी दस गुरुओं के चरणों में आदर्पुर्वक नमन करता हूँ आप सभी को सभी देशवासियों को और पुरी दुनिया में गुरुवानी में आस्ता रखने वाले सभी लोगों को मैं प्रकाश पर्व की हारदिक बढ़ाई देता हूँ साथियों ये लाल खिला कितने ही एहम कालखंडों का साथ्षी रहा है इस किले ने गुरुतेक बहदुर साथ की शहादत को भी देखा है और देश के लिए मर मिटने वाले लोगों के हौसले को भी पर्खा है आजहादी के बाद के 75 वर्षों में भारत के कितने ही सपनों की गूंच यहां से प्रतिद्वनीद हुई है इसलिए आजहादी के अमरित महुत्सव के दौरान लाल किले पर हो रहा है आयोजन बहुत विशेश हो गया है साथियों हम आज जहां है अपने लाखों करोडों स्वाधिनता सेनानियों के इत्याग और बलिदान के कारण है आजाद हिंदुस्तान अपने फैसले खुद करने वाला हिंदुस्तान लोकतांत्रिक हिंदुस्तान दुनिया में परोपकार का संदेश पहचाने वाला हिंदुस्तान ऐसे हिंदुस्तान के सपने को पूरा होते देखने के लिए कोटी कोटी लोगों ने खुद को खपा दिया इभारत भूमी सिर्फ एक देश नहीं है बलकि हमारी महान विरासत है महान परंपरा है इसे हमारे रुशियों, मुनियों गुरुओं ने सेंकडों हजारों सालों की तपस्या से सींचा है उसके विचारों से समरिद्द किया है इसी परंपरा के सम्मान के लिए उसकी पहचान की रच्छा के लिए दसों गुरुओं ने अपना जीवन समर्पित कर दिया था इसलिए साथियों सेंकडों काल की गुलामी से मुक्ति को भारत की आज़ादी को भारत की आध्यात्मी को और सांसकुरुतिक यात्रा से अलग करके नहीं देखा जा सकता इसलिए आज़ देश आज़ादी के अमुरित महोत्सव को और गुरुतेक बहदूर्थ साथ के चारसों में प्रकास परव को एक साथ मना रहा है एक जैसे संकल्पों के साथ मना रहा है साथियों हमारे गुरुओं ने हमेशा ग्यान और अध्यात्म के साथ ही समाज और संस्कृति की जिम्मेदारी उठाई उन्होंने शक्ति को सिवा का माद्यम बनाया जब गुरू तेख बहदूर साथ का जन्म हुआ था तो गुरू पिता ने कहा था दिन रक्ष संकट हरन दिन रक्ष संकट हरन यानि यह बालक एक महान आत्मा है यह दिन दुख्यों की रक्षा करने वाला संकट को हरने वाला है इसलिए स्री हर्गोविन साम ने उनका नाम त्यागमल रखा यही त्याग गुरु तेग बहदूर साम ने अपने जीवन में चरितार्थ भी करके दिखाया गुरु गोविन सीजे ने तो उनके बारे में लिखा है तेग बहदूर सिमर्ये घर नव निधी आवे धाई थाई होई सहाई अर्थात गुरु तेग बहदूर जी के सुमर्यन से ही सभी सिद्धिया अपने आप प्रगड होने लगती है गुरु तेग बहदूर जी का ऐसा अध्वूत आध्यात्मिक व्यक्तित्व था वो ऐसी विलक्षन प्रतिभा के दनी थे साथियों यहां लाल किले के पास यही पर गुरु तेग बहदूर जी के अमर बलिदान का प्रतिख गुरु तेग बहदूर जी का बरिदान कितना बड़ा था। उस समय देश में मजभ़वी कट्रता की आंधी आई थी। धर्म को दर्शन, विज्ञान और आत्मसोद का विशे मानने वाले हमारे हिंदुस्तान के सामने ऐसे लोग थे जिनोंने धर्म के नाम पर हिंसा और अत्याचार की पराकाष्ठा कर दी थी। उस समय भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरुतेग बहदुर साब के रुप में दिखी थी। आउरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेग बहदुर जी हिंदधी चाधर मनकर एक चटान मनकर खड़े हो गए थे। इत्याद गवा है के वर्तमान समय गवा है और ये लाल कीला भी गवा है के आरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धड़ से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुरुतेग बहदुर जी के परिदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया है बड़ी बड़ी सत्ताएं मिट गई बड़े बड़े तुफान चांद हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है भारत आगे बढ़ रहा है आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पत्व प्रदर्शन की उमीद कर रही है गुरुतेग बहदुर जी का आशिरवात हम नए भारत के अभा मंडल में हर और मैसूस कर सकते है भाई और बैनों हमारे यहां हर कालखंड में जब जब नई चुनवतिया खड़ी होती है तो कोई न कोई महानात्मा इस पुरातन देश को नए रास्ते दिखा कर दिशा देती है बारत का हर छेतर हर कोना हमारे गुरुवों के प्रभाव और ज्ञान से रोशन रहा है गुरु नानक देव जी ने पूरे देश को एक सुत्र में पिरोया गुरु तेक बहदुर जी के निवाई हर तरफ हुए पटना में पटना साहिब और दिलनी में रकाम गज़ साहिब हमें हर जगह गुरुवों के ज्ञान और आसिदवाद के रुपे एक भारत के दर्शन होते हैं भाई और भेनों मैं अपनी सरकार का सौभाग्य मानता हूँ कि उसे गुरुवों की सेवा के लिए इतना कुछ करने का अउसर मिल रहा है पिछले वर्ष ही हमारी सरकार ने सहिप जादों के महान बलिदान की स्मृति में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने का निरने किया है सिख परंपरा के तिर्थों को जोडने के लिए भी हमारी सरकार निरनतर प्रयास कर रही है जिस करतार पुर सहाब करिडोर की दसकों से प्रतिक्षा की जा रही थी उसका निरमान करके हमारी सरकार ने गुरु सेवा के लिए अपनी प्रतिवन्तता दिखाई है हमारी सरकार ने पट्ला सहाब समीत गुरु गोविन सीजे से जुड़े स्तानों पर रेल सुविधाओं का आदुनिकरण भी किया है हम स्वदेश दर्सन योजना के जरिये पंजाब में आननपुर साहब और अमृत सर में अमुसर साहब समीत सभी प्रमुक्सानों को जोड़कर एक तिर्थ सरकीट भी बना रहे हैं उत्त्राखंड में हेमकुन साहब के लिए रौप्पे बनाने का काम अभी आगे बढ़ रहा है साथ क्यों स्रीगुरु गंज साहिब जी हमारे लिए आत्म कल्यार के प्रसप्रदर्शक के साथ साथ भारत की भीवितता और एकता का जीवन्त स्वरूप भी है इसलिए जब अफगानिस्तान में संकट पैदा होता है हमारे प्रभित्र गुरु गंज साहब के स्वरूपों को लाने का प्रस्ण खड़ा होता है तो भारत सरकार पूरी ताकट लगा देती है हम न केवल गुरु गंज साहब के स्वरूप को पूरे सम्मान के साथ नागरिक्ता संसोधन कानून ने पड़ोसी देशों से आये सीक और अर्पसंग्यक परिवारों को देश की नागरिक्ता मिलने क्या रास्ता साप किया है ये सब इसलिए संभव हुआ है क्योंकि हमारे गुरुओं ने हमें मानवता को सर्वों परी रखने की सीक दिये है प्रेम और सवहार्थ हमारे संस्कारों का हिस्सा है साथियों हमारे गुरु की वानी है भय काहू को देत नहीं भय काहू को देत नहीं नहीं भय मानत आन कहन ना नक सुनी रे मना ग्यानी ताही बखानी अर्थात ग्यानी वही है जो न किसी को डराए और न किसी से डरे भारत ने कभी किसी देश या समाच के लिए खत्रा नहीं पैदा किया आज भी हम पूरे विश्व के कल्यान के लिए सोचते हैं एक ही कामना करते हैं हम आत्म निर्वर भारत की बात करते हैं तो उसमें पूरे विश्व की प्रगती लक्ष का सामने रख करके हम करते हैं भारत विश्व में योग का प्रसार करता है, तो पुरे विश्व के स्वास्त और शांती की कामना से करता है। कल ही मैं गुजरात से लोटा हूँ, बहां विश्व स्वास्त संगधन के पारंपारिक चिकित्सा के ग्लोबल सेंटर का उद्गाटन हुआ है। अब भारत विश्व के कौने कौने तक पारंपारिक चिकित्सा का लाब पहुँचाएगा, लोगों के स्वास को सुधारने में एहम भूमी का निभाएगा। साथियों, आज का भारत वेश्विक द्वंदों के बीज भी पुरी स्थिर्ता के साथ शांती के लिए प्रयास करता है, काम करता है। और भारत अपनी देश की रख्षा, सुरख्षा के लिए भी आज उतनी ही द्रड़ता से अटल है। हमारे सामने गुरुआ की दी गई हुई महान सिख परंपरा है। पुरानी सोच, पुरानी रूडियों को किनारे हटा कर गुरुआ ने नई विचार सामने रखे। उनके सिशों ने उन्हें अपनाया, उन्हें सिखा नई सोच का ये सामाजी का भियान एक भैचारिक इनोवेशन था। इसलिए नई सोच, सतत परिश्रम और सत प्रतिशत समर्पन ये आज भी हमारे सिख समाज की पहचान है। आज जहादी के अमरित महोत्सों में आज देश का भी यही संगल्प है। हमें अपनी पहचान पर गर्व करना है, हमें लोकल पर गर्व करना है, आत्म निर्भर भारत का निर्मार करना है। हमें एक ऐसा भारत बनाना है, जिसका समर्थ है, दुनिया देखे, जो दुनिया को नई उन्चाई पर ले जाए। देश का विकास, देश की तेज प्रगती, ये हम सब का कर्तब्य है। इसके लिए सब के प्रयास की जरुरत है। मुझे पूरा भरोता है कि गुरुआं के असिरवात से भारत अपने गवरों के सिखर तक पहुँचेगा। जब हम आजादी के सौ साल मनाएंगे तो एक नया भारत हमारे सामने होगा। गुरुतेक बाहदूर जी कहते थे, साधो, साधो, गोविन के गुनगाओ, मानस जन्म अमोल कपायो, वर्था का हैं गवाओं। इसी भावना के साथ हमें अपने जीमन का प्रतेक्षा देश के लिए लगाना है, देश के लिए समर्पित कर देना है। हम सभी मिलकर देश को विकास के नई उचाई पर ले जाएंगे। इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर हार दिख शुप कामनाय देता हूं। बहे गुरी जी का खाल्चा फते बार कर दो कर दो